नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Technical Atyachar यूट्यूब चैनल और इस चैनल पे हम लोग सिविल इंजीनियरिंग को आसान और मज़ेदार बनाने, बनाकर एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। और हम लोग पढ़ रहे थे ट्रैक इंजीनियरिंग। ट्रैक इंजीनियरिंग में पिछले वीडियो में हमने देखा था कि ट्रैक के लिए स्टील या आयरन हम लोग कैसे बनाते हैं। आयरन तो हमने बना लिया, स्टील तो बना लिया। अब हम लोग स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले समझते हैं कि जब हमने स्टील बनाया तो उसको अब रेल बनाना है, Rails बनाना है हमें। रेल बनाने के लिए हमें सबसे पहले डेवलप करना पड़ेगा एक सेक्शन। जैसे अभी जो मौजूदा रेल का जो सेक्शन होता है वो इस तरह का होता है। तो ये सेक्शन तक पहुंचने के लिए हमने कितनी एनालिसिस की होगी, इस टाइप का रेल सेक्शन होता है, जिसके बारे में हम आगे यानी नेक्स्ट वीडियो से ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे। बट इसको अचीव करने से पहले हमारे पास स्क्रैच में क्या-क्या पॉइंट्स होनी चाहिए, किन-किन बातों का हमें ध्यान रखना है किसी भी रेल सेक्शन को डेवलप करने के लिए। तो रेल का काम क्या होता है, सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा फंक्शन ऑफ रेल। रेल का फंक्शन क्या-क्या है। देखिए रेल का क्या-क्या फंक्शन होता है। रेल का सबसे पहला फंक्शन क्या होता है कि जो व्हील है, जो रेल का व्हील है, हैवी हार्ड व्हील होता है या हार्ड टायर्ड व्हील को चलने के लिए प्लेन सरफेस प्रोवाइड करना। सबसे पहला तो काम वो होता है कि व्हील को प्लेन सरफेस प्रोवाइड करना, और सरफेस प्रोवाइड करने के क्रम में रेल को एक बीम की तरह एक्ट करना चाहिए, इतना मजबूत होना चाहिए कि व्हील के लोड को एज ए बीम एक्शन के थ्रू स्लीपर में ट्रांसफ़र करके वर्टिकल लोड को ग्राउंड में ट्रांसफ़र करना। तो एक एज ए बीम ही होना चाहिए। और क्या काम है, जब व्हील जो है रेल के ऊपर चलता है तो व्हील को डायरेक्शन कौन देता है, डायरेक्शन भी रेल देता है। तो रेल जो है व्हील का या रोलिंग स्टॉक को डायरेक्शन देने का काम करता है, यानी स्टीयरिंग का भी काम करता है। तो ये तीन काम तो स्ट्रेंथ से रिलेटेड है। और चौथा काम है सिग्नलिंग के लिए सर्किट, सर्किट वायर का काम करना। जब ट्रेन सिग्नलिंग सेक्शन या सिग्नलिंग पॉइंट से गुजरता है तो एक सर्किट क्लोज करता है, सर्किट क्लोज करता है रेल के थ्रू, और तभी सिग्नल को पता चलता है कि ट्रेन आने वाली है या ट्रेन जा चुकी है। सिग्नलिंग एक अलग ही पार्ट है, लेकिन रेल का इसमें बहुत बड़ा रोल होता है। रेल एक कंडक्टर का काम करता है सर्किट को बनाने के लिए। तो ये चौथा काम है। तो ये चार मेन काम हैं रेल के, और चारों अच्छे से ये करने चाहिए, तभी एक रेल का मकसद जो है पूरा होगा। अब देखिए रेल का जो सेक्शन हम डेवलप करेंगे, अगर हम सेक्शन डेवलप करने की कगार पे हैं, अभी हमें कहा गया है कि आप रेल का एफिशिएंट सेक्शन बनाइए, तो हम किन किन बातों का ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहला तो इकोनॉमी है। इकोनॉमी है तो ऑप्टिमम वेट होना चाहिए, ठीक है, ऑप्टिमम वेट होना चाहिए, यानी वेट बहुत ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और रिक्वायरमेंट से कम भी नहीं होना चाहिए। अगर रिक्वायरमेंट से कम कर देंगे तो वेल में रेल जो है जल्दी ख़राब हो जाएगा, वियरिंग टेयरिंग ज़्यादा होगी, फेलियर होंगे, क्रैक्स होंगे, तो उनको बार बार रिप्लेस करना पड़ेगा तो खर्चा बढ़ेगा। लेकिन अगर हमने बहुत ज़्यादा ही हैवी बना दिया तो इतना ज़्यादा एक बार में ही पैसा लगाना पड़ेगा जो शायद हमारे सिस्टम को, सिस्टम उसको बर्दाश्त ना कर सके, इतना ज़्यादा पैसा खर्च ही ना कर सके तो सिस्टम बना ही नहीं पाएगी। इसलिए एक हमें ऑप्टिमम वेट का रेल बनाना है जो एक ऑप्टिमम अमाउंट ऑफ Durability भी दे, वियरिंग वियर टीयरिंग के अबाउट रेजिस्टेंस भी दे और बाकी के सारे हमारे काम करे, लेकिन वेट इसका ऑप्टिमम हो। अब ऑप्टिमम वेट जो है वो तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है। रेल के तीन पार्ट हैं, दिस इज हेड, ठीक है, दिस इज वेब और दिस इज फुट। ये हमारा रिजल्टेड हेड है, मैंने पहले बना दिया है। अब ये सब एनालिसिस के बाद हम कई स्टेप के बाद यहाँ पहुँचते हैं, लेकिन मैंने क्योंकि हम पहुँच ही चुके हैं तो छुपा के क्यों रखना, इसलिए मैंने बना दिया। तो सबसे पहला जो हेड होना चाहिए, हेड की क्या रिक्वायरमेंट होना चाहिए, हेड के ऊपर डायरेक्ट चक्का चलने वाला है तो हेड में सबसे ज़्यादा वियरिंग होगी, तो उसकी थिकनेस इतनी ज़्यादा होनी चाहिए, थिकनेस इतनी ज़्यादा होनी चाहिए कि वियरिंग टीयरिंग को बर्दाश्त कर सके। Thickness to bear wearing and tearing. और इसमें दो, दो तरह से रगड़ घस होती है, एक तो ऊपर से होगी और एक साइड से भी होगी। कैसे साइड से होती है? क्योंकि व्हील में एक फ्लेंज निकला होता है, ये व्हील है, व्हील में एक फ्लेंज निकला होता है, ऐसा होता है ना, तो ये भी इधर से साइड से भी टक्कर मारती है, ऊपर से भी टक्कर मारती है। तो रेल टेबल इसको बोलते हैं रेल टेबल सरफेस, और इसको गेज सरफेस बोलते हैं। तो गेज सरफेस और टेबल सरफेस इतना हार्ड होना चाहिए कि ये वियरिंग और टीयरिंग को ज़्यादा दिन तक बर्दाश्त कर सके। तो रेल का ये पहला रिक्वायरमेंट है हेड का। उसके बाद दूसरा रिक्वायरमेंट है वेब का। वेब जो है, वेब की थिकनेस इतनी होनी चाहिए, दिस इज वेब, इतनी होनी चाहिए कि ऊपर से जो लोड, लेटरल लोड, ये जो फ्लेंज इस पे लेटरल लोड लगाएगा और व्हील जो इस पे वर्टिकल लोड लगाएगा, दोनों लोड को सेफली जो है नीचे स्लीपर तक ट्रांसफर कर सके। और साथ में Durability के हिसाब से इसमें जो जंग लगेगा, रस्टिंग को भी काउंटर कर सके। मतलब जितना मान लीजिए मैंने 10 साल के लिए रेल बनाया तो 10 साल में जितनी मेरी रस्टिंग होगी उतना थिकनेस हमने एक्स्ट्रा डाला, तो उस हिसाब से हमने थिकनेस वेब की डिसाइड करनी है कि हमारी रस्टिंग के साथ साथ जो स्ट्रेंथ है वो भी हमें मिल जाए।
और तीसरा रिक्वायरमेंट है फुट। फुट का क्या रिक्वायरमेंट है? जो भी लोड है उसको सेफली, सेफ एरिया तक डिस्ट्रीब्यूट कर सके, तो इसका साइज भी इस, इस, इस हिसाब से उसका बड़ा होना चाहिए। उसके बाद जो है इसकी थिकनेस इतनी होनी चाहिए कि ये लेटरली स्टेबल हो सके, माने बेंड ना करे। मान लीजिए इधर से फोर्स लग रहा था, ऐसा ना हो कि इसका ये बेंड हो जाए, बेंड नहीं होना चाहिए, इतनी थिकनेस भी होनी चाहिए और लोड जो है इतने अच्छे से डिस्पर्स करके ट्रांसफ़र करे ताकि स्लीपर वगैरह में कोई खराबी ना आए। तो इन तीन, तीन जो मेन कंपोनेंट होते हैं रेल के, हेड, वेब और फुट, और उनकी जो पॉइंट, जो Quality होनी चाहिए वो मैंने आपको बताई। तो इसके आधार पर भी हमें अपने सेक्शंस का, रेल के सेक्शन डिसाइड करने में हेल्प मिलेगा। अगला पॉइंट क्या है? अगला पॉइंट है स्टीफनेस। तो रेल का सेक्शन, ग्रीन ठीक से दिख नहीं रहा है, ब्लैक से लिखते हैं। रेल का सेक्शन इतनी अच्छी तरह, इतना अच्छा स्टिफनेस इसमें होना चाहिए ताकि वो वर्टिकल स्टिफनेस और लेटरल स्टिफनेस को बर्दाश्त कर सके। वर्टिकल स्टिफनेस किसके लिए है? जो वर्टिकल लोड को बीम एक्शन के थ्रू ग्राउंड में ट्रांसफर करे। और लेटरल स्टिफनेस किस लिए है? जो उसको डायरेक्शन देने में जब ट्रैफिक उस पर मूव करता है तो लेटरल फोर्स जो लगते हैं उसको बर्दाश्त कर सके। तो स्टिफनेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किससे है? Moment of inertia. तो हम सेक्शन ऐसा डेवलप करें कि moment of inertia per unit weight जो हो मैक्सिमम हो। Stiffness related to moment of inertia, तो moment of inertia per unit weight, हमने वेट सेक्शन का जितना भी रखा है पर मीटर, पर यूनिट वेट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया लेटरल और वर्टिकल मैक्सिमम होनी चाहिए। इस तरह के शेप में हमें रेल को डेवलप करना चाहिए। तो उस तरह का शेप तक पहुंचने के लिए ये एक क्राइटेरिया है कि moment of inertia should be maximum in lateral and vertical direction. अब अगला जो बात आता है वो है strength. और strength किस चीज़ पे डिपेंड करता है? ऑब्वियसली मोमेंट ऑफ इनर्शिया पे, लेकिन strength का डायरेक्ट जो कंपोनेंट है उसको बोलते हैं सेक्शन मॉडुलस। तो सेक्शन मॉडुलस जो है वो ज़्यादा होगा तो उसकी strength ज़्यादा होगी। और सेक्शन मॉडुलस के क्या होता है वो that is also related with moment of inertia. इसके बारे में हम आगे बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, मैं यहाँ ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करना चाहता। तो मैं आपको बता दूं कि strength को डिजाइन करने के लिए हमें यह भी ध्यान में रखना है कि उस रेल के सेक्शन का सेक्शन मॉडुलस भी ज़्यादा होना चाहिए, मैक्सिमम होना चाहिए। और साथ-साथ ये भी ध्यान रखना है कि रेल का सेक्शन मॉडुलस तो हो, साथ-साथ जो उसको ज्वाइन करने वाली फिश प्लेट है उसका भी सेक्शन मॉडुलस ज़्यादा हो, यानी दोनों का रेशियो बहुत, मतलब रेशियो जो है बराबर का होना चाहिए लगभग।
है ना। फिश प्लेट तो नीचे जोड़ेंगे तो उसकी सेक्शन मॉडुलस कम आएगी, रेल की ज़्यादा आएगी। तो section modulus of fish plate divided by section modulus of rail, ये भी मैक्सिमम होना चाहिए। तो दोनों, ऐसा नहीं कि ज्वाइंट पे बहुत ज़्यादा वीक हो जाए, क्योंकि बहुत सारे ज्वाइंट आएंगे, सेवरल ज्वाइंट्स आएंगे railway tracks में। रेल तो बहुत मजबूत है, ज्वाइंट उसका अगर कमज़ोर हो गया तो फिर रेलवे का क्या मतलब है, फिर तो ट्रैक फिर तो वही है, बॉटलनेक बन जाएगा। इसलिए हमारे जॉइंट्स भी उतने ही मजबूत परफॉर्म करने चाहिए। इसीलिए हमें रेल या फिश प्लेट का भी सेक्शन मॉडुलस एनफ होना चाहिए, जो भी उस पर लोड जा रहा है व्हील का, उसको बर्दाश्त करने के लिए। और ये भी ध्यान दीजिए कि सेक्शन मॉडुलस से क्या है, अगर सेक्शन मॉडुलस सही है तो सेक्शन मॉडुलस ही डिसाइड करता है कि जो भी उस पर लोड एक्शन है, उस एक्शन की वजह से जो उसमें परमिस स्ट्रेसेस डेवलप हो रहे हैं वो परमिसिबल लिमिट के अंदर रहें। तो सेक्शन मॉडुलस उस हिसाब से उसका डिजाइन होना चाहिए, चाहे वो लेटरल हो चाहे वर्टिकल है या जो भी स्ट्रेसेस डेवलप हो रहा है वो विद इन परमिसिबल लिमिट रहे। उसके बाद अगला जो मेन पॉइंट है वो है Durability. Durability बहुत इंपॉर्टेंट है इकोनॉमी के लिए। हमने स्टिफनेस भी अच्छा दे दिया, मॉडुलस ऑफ Elasticity भी बहुत अच्छा दे दिया, लेकिन वो ड्यूरेबल नहीं है, वो जंग लग जाता है, फटाफट गल जाता है, कुछ इसमें दिक्कत आ जाती है। तो अगर Durability नहीं रहेगी तो फिर ये लगाने का क्या फ़ायदा है। तो कुछ minimum years amount of time उस सर्विस में रहना चाहिए, तो ड्यूरेबल होना चाहिए। ड्यूरेबल होने के लिए क्या क्या फैक्टर है? मेन जो रेल को Durability को अफेक्ट करते हैं वो सबसे पहला है वियर एंड टीयर। जो हेड में वियर एंड टीयर होता है, वियर एंड टीयर जो है वो कम से कम होना चाहिए। उसके सरफेस को हम इतना हार्ड रखें कि वियर एंड टीयर जो है वो कंट्रोल में रहे। दूसरा है rail end batter. Rail rail end batter क्या होता है, आपने देखा होगा कि जब छुक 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 जो आवाज़ आती है वो एक्चुअली क्या है, धक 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 जो आवाज़ आती है वो क्या है, जब ट्रेन चलती है तो एक रेल से दूसरे रेल पर शिफ्ट होती है ज्वाइंट पे, तो ये ज्वाइंट जो है ऊपर नीचे होता है, तो हैम इंड के ऊपर व्हील से हैमरिंग होती है। रेगुलर हैमरिंग होने से क्या होता है, वहाँ पे रेल जो है ख़राब हो जाता है, वहाँ पे बैटर बन जाता है। तो वो जो है वो किस पे डिपेंड करेगा, जो उसका कनेक्शन के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो कनेक्शन कैसा है, उसके नीचे का स्लीपर कैसा है, वहाँ पे कोई गड्ढा वड्ढा तो नहीं हो गया है। तो बहुत सारे फैक्टर हैं, लेकिन रेल इंड बैटर, रेल का इंड भी ख़राब होने से हमें रेल को बदलना पड़ेगा या उसकी मरम्मत करनी पड़ेगी, Durability को अफेक्ट करता है। और तीसरा जो फैक्टर है वो है हॉगिंग। तो हॉगिंग जो रेल चलेगी तो रेल ऐसे करके बेंड होगा। रेल को बेंड, बेंडिंग से बचाने के लिए उसकी सेक्शन मॉडुलस इतनी अच्छी होनी चाहिए कि बेंडिंग जो है परमिसिबल लिमिट में हो और रेल जो है अपने सर्विस में रहे और किसी भी तरह का उसमें कोई नुकसान ना हो। तो रेल सेक्शन को डेवलप करने के लिए इतनी सारी बातें हमें समझनी पड़ती हैं, तब जाके हम, जब हमें पता होता है कि भैया हमें इसमें सेक्शन मॉडुलस भी मैक्सिमम रखना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया दोनों तरफ से ज़्यादा होना चाहिए, वियर टीयर भी मेंटेन होना चाहिए, और एक और कंडीशन है कि रेल वेल्डेबल भी होना चाहिए। लेकिन रेल वेल्डेबल होना चाहिए और हार्ड होना चाहिए, वियर टीयर रेजिस्टेंट होना चाहिए, दोनों कॉन्फ्लिक्ट है दोनों बातों में। जैसे ही आप हार्ड बता बनाओगे, यानी आपने उसमें कार्बन कंटेंट ज़्यादा डाला, कार्बन कंटेंट अगर ज़्यादा होगा, मटेरियल हार्ड होगा, तो उसको वेल्ड वेल्डेबिलिटी उसकी कम हो जाती है। और मटेरियल को आपने सॉफ्ट बना दिया, लो कार्बन स्टील 0.12% से कार्बन कम है, तो वो जुड़ेगा, मुलायम होगा, सॉफ्ट होगा, लेकिन वो वो क्या हो जाता है, उसमें पोरोसिटी डेवलप हो जाते हैं। रेल जब चलता है तो वो जल्दी सॉफ्ट है, ख़राब हो जाता है। तो हमें फिर थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा कि हम इतना हार्ड इनफ हार्ड बनाएं कि वियर टीयर भी एक लिमिट तक रिड्यूस हो जाए और इतना ज़्यादा भी हार्ड ना बना दें कि दो रेल को जोड़ ही ना पाएँ। तो जोड़ने हम रेल को वेल्डेबल भी बना के रखें और हार्ड, उन दोनों के बीच में एक बैलेंस क्रिएट करते हैं और उतना परसेंटेज ऑफ कार्बन के हिसाब से हम रेल का जो स्टील को डेवलप करते हैं। और इसी चीज़ को समझने के लिए मैंने पिछले क्लास में या उसके एक दो क्लास में स्टील कैसे बनाते हैं, आयरन को कैसे निकाला जाता है, पिग आयरन क्या होता है, ये सब प्रोसेस समझाया था। अब अब आपको समझ में आ रहा होगा कि वो जानकारी हमें यहाँ पे चीज़ों को समझने में कितना हेल्प करेंगी। इसलिए अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं इस सीरीज़ के तो प्लीज़ जाइए जल्द जल्दी से ट्रैक इंजीनियरिंग के जितने भी वीडियो हैं उसको देख लीजिए, अगर आपको एक्सपर्ट लेवल का नॉलेज चाहिए, क्योंकि आने वाले दिन में अब चीज़ें आगे बढ़ेंगी और बहुत ही क्रिटिकल और इम्पोर्टेंट जानकारी बहुत ही आसान भाषा में आपको मैं समझाने वाला हूं और आप बनेंगे एक बहुत ही अच्छे ट्रैक इंजीनियर अगर आपने इस सीरीज़ के साथ बने रहे और एक्सरसाइज करते रहे। कहीं भी कुछ समझने में प्रॉब्लम आया तो बंधु डाल दीजिए कमेंट में, हर हफ्ते मैं आता हूँ सबके सवालों का निवारण करने के लिए। कमेंट में डालिएगा, मैं उस अगर वो आपका जेन्युइन होगा तो मैं उसको एक्सप्लेन करूँगा। Question Q and A session में संडे के दिन मैं उसको लूँगा और वो बताऊँगा आपको कि उसका क्या सोल्यूशन है। अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं अगले नेक्स्ट वीडियो में भी उसको एक्सप्लेन करूँगा। तो वीडियो को देखिए पेन पेपर लेके और कमेंट करिए, इंटरेक्शन में रहिए ताकि मुझे भी पता चले कि आप कितना ग्रैब कर रहे हैं और आपकी समस्याएं मुझे समझ में आएंगी तो मैं उस हिसाब से अगले क्लास को भी तैयार करूंगा और अभी आने वाले समस्याओं का निदान भी करूंगा। उम्मीद है यह वीडियो आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार लगा होगा। अगर ऐसा लगा है तो वीडियो को लाइक तो ज़रूर कर दीजिए। पहली बार वीडियो पे चले आए हैं तो सब्सक्राइब करिए और दूसरे का भला करना चाहते हैं तो शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।